जितने भी बहुजन समाज के जो लोग हैं, जितने भी दलित भाइयों हैं, मैं सबसे अपील करना चाहूँगा कि आप जागिए, सड़क पे उतरिए, संघर्ष कीजिए और लड़िए अपने हक के लिए। क्योंकि ये जो सरकार जो सत्ता में बैठी हुई है, नरेंद्र मोदी, अमित शाह, ये योगी जो सपने देख रहे हैं बड़े बड़े, धीरे धीरे आरक्षण खत्म कर दिया। है, इन्होंने चंद्रशेखर भैया को निपटाने के लिए सोचा। अरे वैसे वैसे तो मैं बताना चाहूँगा बाबा साहब अंबेडकर कितनों को निपटा दिया अकेले, सिर्फ और सिर्फ कलम के दम पे।
हम्म हम्म। हम्म।
मैं बताना चाहूँगा चंद्रशेखर भैया नेता नहीं, वो एक नायक है, वो देश के एक नायक है, वो जो सही चीज़ों के लिए सड़क पे लड़ते हैं।
हम्म। अच्छा।
कि जो लोग पीठ पीछे वार करना जानते हैं, जो सत्ताधारी के जो लोग हैं, सत्ताधारी जो गुंडे हैं, अभी यूपी में अपना वो जंगल राज कह दीजिए, सरेआम किसी को भी सूट एंड साइड कर दिया जा रहा है।
हम्म। हम्म।
जिस तरह से अभी आप देख लीजिए चंद्रशेखर भैया पे जो हमला हुआ, सरकार तो वैसे लोगों को सुरक्षा दे रही है जो कुछ नहीं है। मोहन भागवत देख लीजिए जो एनजीओ चलाता है, भाई क्यों चंद्रशेखर भैया को क्यों नहीं दिए? वो एक दलित है इसलिए क्या? कंगना रनौत को देखिए जेड सिक्योरिटी बायो सिक्योरिटी मिली है, हाँ? कहाँ है भाई? तो हमारा भैया दलित है इसीलिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं National Dastak और मैं हूं आपके साथ अमन। भीम आर्मी चीफ और आजाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Chandrashekhaar AZAD पे बीते दिन हमला हुआ। हमला के बाद वो जिस तरह से मीडिया में मुखरता से आए हैं, उन्होंने साफ शब्दों में कहा है मैं अभी डरा नहीं हूँ, याद रहे मनुवादी। लेकिन जो तमाम लोग हैं वो या मतलब सरकार से डिमांड कर रहे हैं कि उनको अब सिक्योरिटी मिलना चाहिए। हम बात करेंगे, च-, हमारे साथ दीपांकर हैं। कैसे देख रहे हैं दीपांकर, आप पटना विश्वविद्यालय के छात्र नेता रह चुके हैं दलितों का, इस घटना को आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, पहली बात तो जिन्होंने चंद्रशेखर भैया पे जो हमला किया है ये बहुत ही दुखनीय बात है।
हम्म। हम्म।
मैं यही बताना चाहूँगा कि जो लोग पीठ पीछे वार करना जानते हैं, जो सत्ताधारी के जो लोग हैं, सत्ताधारी जो गुंडे हैं, जो यूपी सरकार जो अभी यूपी में अपना वो जंगल राज कह दीजिए या योगी राज या जंगल राज, वही हुई बात, जंगल राज जो जिस तरह से सरेआम किसी को भी सूट एंड साइड कर दिया जा रहा है।
हम्म। हम्म।
जिस तरह से अभी आप देख लीजिए चंद्रशेखर भैया पे जो हमला हुआ, इसके लिए ये बहुत ही, मैं ये कहना चाहूँ, चाहूँगा कि जितने भी बहुजन समाज के जो लोग हैं, जितने भी दलित भाइयों हैं, मैं सबसे अपील करना चाहूँगा कि अब समय हम लोग के पास, हमारे दलित समाज के पास नहीं रहा। अब मैं समाज से अपील करना चाहूँगा कि आप जागिए, आप जागिए, सड़क पे उतरिए, संघर्ष कीजिए और लड़िए अपने हक के लिए।
हाँ।
क्योंकि ये जो सरकार जो सत्ता में बैठी हुई है, नरेंद्र मोदी, अमित शाह, ये योगी जो सपने देख रहे हैं बड़े बड़े, धीरे धीरे आरक्षण खत्म कर दिया।
हम्म।
है, इन्होंने चंद्रशेखर भैया को निपटाने के लिए सोचा। अरे वैसे वैसे तो मैं बताना चाहूंगा बाबा साहब अंबेडकर कितनों को निपटा दिया अकेले, सिर्फ और सिर्फ कलम के दम पे, सिर्फ और सिर्फ कलम पे दम पे।
हम्म हम्म। हम्म।
आप याद कीजिए प्लासी का वो कोरे गांव। इसीलिए दलित सिर्फ लड़ना नहीं, वो कलम से लड़ना जानता है। अगर मैं कहना चाहूँगा, अगर उनमें औकात थी, उनमें दम था, तो वो सामने से अटैक करते हैं। आ? सरकार कर क्या रही है? सुरक्षा नहीं दी उन्होंने। आ? मैं बताना चाहूँगा चंद्रशेखर भैया नेता नहीं, वो एक नायक है, वो देश के एक नायक है, वो जो सही चीज़ों के लिए सड़क पे लड़ते हैं।
हम्म। अच्छा।
जी, सरकार तो वैसे लोगों को सुरक्षा दे रही है जो कुछ नहीं है। मोहन भागवत देख लीजिए जो एनजीओ चलाता है, भाई क्यों चंद्रशेखर भैया को क्यों नहीं दिए? वो एक दलित है इसलिए क्या?
हम्म।
कंगना रनौत को देखिए, जेड सिक्योरिटी बायो सिक्योरिटी मिली है। हाँ कहाँ है भाई? तो हमारा भैया दलित है इसीलिए। हाँ तो ये कहीं ना कहीं सरकार जो दोहरनीय नीति जो अपना रही है, ये सरासर गलत है। मैं अपने समाज के भाइयों से अपील करना चाहूँगा, जितने भी बहुजन समाज के लोग हैं, जितने भी दलित भाइयों में सबसे मैं आग्रह करूंगा, अनुरोध करूंगा, विनती करूंगा कि वो जागें।
हम्म।
अब ये बहुजन मूवमेंट होगा, पूरे देश में होगा।
हम्म।
और मैं बता दूं, बता के रहूंगा कि सरकार ये दलित चुप रहने वाले में से नहीं है। ये दलित, दलित ऐसे, ऐसा दलित, दलित जो है, जो काम करते हैं, जो सब्जी में नमक का काम करती है, अगर दलित ना रहे किसी भी पार्टी किसी भी देश में तो वो स्वाद नहीं देगी।
हम्म।
जी।
अच्छा, तो ये बताइए चंद्रशेखर पे हमला क्यों कर रहा है? क्या जो वहाँ सत्ता है, कह लें बीजेपी की सत्ता है, योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री हैं, उन लोग करवा रहे हैं, सत्ता के संरक्षण में हो रहा है, या फिर या डरे हुए हैं चंद्रशेखर से तमाम जो लोग हैं?
नहीं, देखिए कहीं ना कहीं तो भाई ये योगी सरकार अभी जैसे कि 2024 में चुनाव आने वाला है, तो योगी तो अपना लगे हुए हैं योगी जी की भाई भैया हमको तो पूरा यूपी का मिर्जापुर का समझ लीजिए गद्दी है एक तरह से यूपी है।
हम्म।
जो व्यक्ति निस्वार्थ भाव से समाज की बात करता हो, हित की बात करता हो, जिन्होंने अभी जैसे देख लीजिए पहलवानों के लिए जो वहाँ दिल्ली में हुई, वही नरेंद्र मोदी जब मेडल देने के लिए जा रहा था, वही जब बात आई शोषण वाला तो नरेंद्र मोदी अभी उल्टा उन्हीं पे वो कर रहा है कि आप अपने गलत इस्तेमाल कर रहे हैं हाँ?
हम्म।
तो उस वक्त भी हमारे चंद्रशेखर भैया लोगों से मिलने गए। तो ये कहीं ना कहीं योगी अपने सत्ता का संरक्षण देकर गुंडों को उन पे हमला करवाए।
हाँ। हम्म।
जैसे कि बताया जा रहा हरियाणा नंबर की गाड़ी आई है?
हम्म।
भाई इतना तो ये नहीं था कि दिन दहाड़े एक जब एक आम व्यक्ति एक सुरक्षित नहीं है, एक सेवाधारी लोग सुरक्षित नहीं है, तो आप, मैं बताना चाहूँगा नरेंद्र मोदी को और योगी को भी कि आप याद कर लीजिए, वो जब किसान आंदोलन हुआ था तो नरेंद्र मोदी जब पीएम का गाड़ी जब बीच हाईवे पर रुकवा दिया जा सकता है तो सोच लीजिए उस वक्त आप पे भी गोली चली जा सकती थी क्या।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसीलिए मैं उनसे कहूँगा कि ये जो दोगलई जो नीति है, जो पीछे से जो आप गोली चलाने का काम कर रहे हैं, ठीक है, तो मैं बताना चाहूँगा कि अगर है किसी भी क्षत्रिय में, जैसे कि आप, मैं बताना चाह रहा हूँ क्षत्रिय का नाम ले रहा हूँ क्योंकि आप देखिए एक ट्विटर पेज पे एक चल रहा है क्षत्रिय करके, तो भाई सरकार किस चीज़ का इंतजार कर रही है?
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
आप देखिए सरेआम धमकियां दी जा रही है, कह रही है कि क्षत्रिय करके एक पेज बनी हुई, फेसबुक पे डाला गया कि उन्हें निपटा दिया जाता है, अभी तो बच गए, ऐसे वैसे बोला जा रहा है चंद्रशेखर भैया के बारे में।
हम्म। हम्म।
तो अब सरकार किस चीज़ का इंतजार कर रही है भाई? उन्हें चुनिए, उन्हें उठाइए, उन्हें आप देखिए कौन ऐसा, कौन हमला किया है।
तो सरकार क्या चाहती है? सरकार क्या चाहती है?
सरकार क्या चाह रही है, क्या नहीं चाह रही है? सरकार तो चाह रही है कि भाई आप हमसे जुड़िए, आप हमारा तलवा चाटिए तो हम आपको सुरक्षा देंगे।
हाँ।
हाँ? कंगना रनौत को देख लीजिए, हाँ? ये मोहन भागवत कौन है?
हाँ।
हाँ? उन्हीं के ना पार्टी के हैं लोग, हाँ? उन्हीं के जाति के लोग हैं।
2024 के एक तरफ चुनाव भी है, तो क्या लग रहा है कि बहुजनों का एक बड़ा नेता चंद्रशेखर बन सकते हैं, इसलिए डरी हुई है, हमला हो रहा है?
देखिए मैं जहाँ तक मुझे पता है कि देखिए वो नेता नहीं, वो नायक है।
हाँ।
और जैसे कि देखिए बाबा साहब अंबेडकर भी वो नेता नहीं थे, वो एक अच्छे व्यक्ति, महापुरुष थे, नेता थे।
हम्म।
उन्होंने हमेशा, उन्होंने किसी एक के लिए नहीं लड़ा, जैसे कि उन्होंने लाचार, बेबस, मतलब सभी के लिए लड़ा, महिलाओं की हक के लिए भी लड़ा उन्होंने, अति पिछड़े पिछड़ों के लिए भी लड़ा, बहुजनों के लिए भी लड़ा बाबा साहब अंबेडकर ने।
हम्म।
उसी तरह चंद्रशेखर भैया ने भी, वो उसी तरह उन्हीं के विचारधाराओं पे चलने वाले,
हम्म। हम्म।
लड़ने वाले में से हैं जी।
हम्म।
तो ये सरकार जो योगी आदित्यनाथ जो चाह रही है कि हम पूरे योगी में जो जंगल राज शुरू करने का जो उन्होंने विचार विमर्श कर लिया है, तो मैं बता देना चाहूँगा कि दलित चुप रहने वालों में से नहीं है।
हाँ।
जब वो कलम की लड़ाई लड़ने के लिए जब चुप बैठी हुई है, तो कलम से भी बाबा साहब अंबेडकर ने कितनों को निपटा चुका था क्या। तो कहीं ना कहीं अभी भी संविधान जिंदा है, और अगर जो लोग सोच रहे हैं कि संविधान को भी ख़त्म कर दें, तो कहीं ना कहीं ये संविधान बंधा हुआ है। जब संविधान खत्म होगा तो ये जो सोच रहा नरेंद्र मोदी कि ये देश में राजतंत्र ला देंगे, लोकतंत्र खत्म कर देंगे, तो ये कभी नहीं होने वाला है।
अच्छा ये बताइए तो इसका बदला कैसे ले लेंगे?
जी।
एक तरफ 2024 में चुनाव भी है, तो इसका ई हमला का बदला आप लोग कैसे लेंगे इस हमला का?
देखिए, बदला क्या लेना है, बदला तो सरकार से हम लोग मांग करेंगे, अपील करेंगे, हम लोग सड़क पे उतरेंगे, पूरे बहुजन समाज, पूरे दलित समाज को हम लोग यूनाइट करेंगे और हम लोग सड़क पे उतर के और हम लोग मांग करेंगे।
तो 2024 में आप लोग अब किसे सरकार चाहते हैं? क्योंकि जिस तरह से अब हमला हो रहा है, तमाम अगर बात कर लें तो उ- उत्तर प्रदेश में दो बार लगातार बड़े बड़े हमला हो गया है। एक बात कर ले अतीक अहमद के, तो दूसरा चंद्रशेखर पे। तो 2024 में आप लोग फिर से मोदी की सरकार चाहते हैं?
बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं।
हाँ।
2024 में वही व्यक्ति आएगा जो देश और हित के लिए बात करेगा।
हम्म, हम्म,
नरेंद्र मोदी को उखाड़ के हम लोग फेंक देंगे।
हम्म।
जैसे झोला लेके आया था नरेंद्र मोदी, जो लोग कहता था कि चाय बेचते बेचते ट्रेन पे आया था, वैसी चाय बेचते बेचते निकल जाएगा नरेंद्र मोदी।
अरे आप ही लोग दलित सब वोट दे दीजिएगा।
अरे दलित वोट नहीं देता है, दलित को सिर्फ और सिर्फ कलम की बात करता है।
हाँ।
दलित समझता है कि वैसे ऐसे लोगों को चुन के लाया जाए जो लोग की बात करें। ऐसे बहरूपियों को लोग थोड़ी जान रहा है। आप जान रहे हैं भाई कि नरेंद्र मोदी के पीछे कौन सा फेस है, है?
हाँ।
नरेंद्र मोदी को 2024 में फूक दिया जाएगा, एकदम उड़ जाएगा, उधिया जाएगा।
फूक दिया जाएगा, हिंसा हिंसा करिएगा आप लोग
हिंसा क्यों करेंगे भाई? हम लोग पढ़े लिखे शिक्षित लोग हैं, हम लोग बाबा साहेब अंबेडकर, हम लोग बाबा साहेब अंबेडकर के लोग हैं, हम लोग वोट से फूकेंगे, हम लोग वोट देंगे, हम लोग वोट देकर सही लोगों को चुनेंगे।
तो फूक देने का मतलब मतलब उखाड़ फेंकेंगे मोदी को चौबीस।
जी, उखाड़ फेंकेंगे 2024 में नरेंद्र मोदी के।
बहरहाल हमारी बातचीत में अभी क्या प्रतिक्रिया है नीचे कमेंट बॉक्स में दे, फेसबुक पे देख रहे शेयर करें, यूट्यूब पे देख रहे हम चैनल को SBSCRIBE कर लें। अमन पटना बिहार से धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।